हलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल तो आज आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि डोमेन और होस्टिंग को कैसे कनेक्ट करते हैं सेकंड चीज हम सीखेंगे अपनी साइट पर SSL कैसे इंस्टॉल करते हैं और तीसरी चीज हम सीखेंगे हम अपने डोमेन होस्टिंग के तुरू वर्डप्रेस कैसे इंस्टॉल करते हैं तो हम अपने होस्ट पे डारेक्ट सरौर पे वर्डप्रेस इंस्टॉल करेंगे तो मैं अज्यूम करके चल रहा हूं कि आपने डोमेन और होस्टिंग बाय कर लिया होगा तो भी बात करते हैं डोमेन की तो डोमेन आप कहीं से भी खरीच सकते हैं मैंने नेमचिप से खरीद आये तो सबसे सस्ता डोमेन आपको नेमचिप में मिलेगा तो आप कहीं से भी खरीच सकते हैं नो इशू गोडेडी या भी ग्रो कहीं से भी खरीच सकते हैं अब बात करते हैं होस्टिंग की तो the most affordable hosting इससे सस्ता भी आपको मिल जाएगा लेकिन वो इतना अच्छा नहीं होता मतलब they are not established company तो उनका hosting performance इतना facility वो सब आपको मिलेगा ने तो if you are beginner तो मैं आपको recommend करूंगा hostinger minimum hostinger बाहर करें तो hostinger के भी अलग-अलग plan है तो आप single website करीच सकते हैं multiple का है तो multiple का लेंगे तो आप domain उसके साथ ही मिल जाएगा लेकिन अगर आपका budget का में तो single website का hosting purchase कर सकते हैं मैंने भी वही किया है और जब आपका site अच्छा हो जाए इच्छा ट्राफिक आने लग जाए तो आप फिर a2 hosting bluehost बहुत सारे उनका उन पर जा सकते हैं अगर और भी ज़्यादा ट्राफिक आ रहा है तो फिर आप cloud hosting पर move कर सकते हैं तो बात की बात है तो अब बात करते हैं अभी हमारा domain अलग है hosting अलग है मतलब वो अलग-अलग कैसे मिलाते हैं तो काई मैंने क्या किया है मेरा जो नेम चिप अकाउंट है उस पर मैंने ओल्रेडी लोग-इन कर लिया है और अभी मैं hostinger पर भी लोग-इन कर लेता हूं ठीक है यहां पर लोग-इन पर जाकर तो यह मेरा स्क्रीन दिख रहा है तो यहां से हम सेट अप करेंगे मतलब करेंगे हमारे डोमेन को तो अभी आपको क्या करना है यहां पर जाना है hosting पर यहां पर आपको setup पर क्लिप करना है हमने एक ही single website के लिए प्लान लिया है तो यहां पर एक ही दिखा जाएगा अगर आप multiple का लेते है ठीक है select a platform तो हम क्या करने वाले wordpress install करेंगे या तो आप यहां पर select कर सकते हैं यहां पर option migrate my website अगर आपका किसी दूसरी hosting पर आपका site तो यहां पर select करके migrate कर सकते हैं लेकिन हम इसकी ज़रूत नहीं हम first time create कर रहे हैं तो हम क्या करते हैं करता हूं I will start from scratch okay ठीक है अभी यहां पर क्या हमें domain add करना पड़ेगा अगर हमने hostinger से domain buy किया है तो यहां पर already list में आ जाएगा buy a domain और अगर हमने दूसरी site से अपना domain buy किया है तो हमें यहां पर add करने का पूच रहा है तो डाल देते हैं ठीक ही यह domain मेंने अल्रेडी buy किया हुआ है तो मैं इसको डाल देता हूं और इस पर क्लिक करना है तो अभी यहां पर use access ठीक है तो यह मेरा active domain है यहां पर change भी कर सकते हैं तो यहां पर उसका सारा detail दिखा रहा है कहां से purchase किया है मैंने name chip से purchase किया है तो भी यहां पर आपको क्या दिख रहा है name server दिख रहा है तो या तो आप अभी इसको note down कर सकते हैं या हम वहां बाद में भी इसको access कर सकते हैं तो यह name server हमें हमारे जो domain है वहां पर enter करना पड़ेगा connect करना है तो भी आप इनको save कर लीजे notepad में कहीं पर या हम बाद में भी यह value check कर सकते हैं कैसे access करना है तो अभी मैं click करता हूं continue पर अभी यह मुझसे पूंच रहा है server location तो अभी यह जो जो location जिस location पर यह hosting on streamer का server located है तो हमें वह server choose करना है तो यहां पर कहां का इसका server available है Asia अगर मैं इंडिया में हूँ तो Singapore, Europe तो जहां जहां इसका server available होगा माँ की location बताएगा तो अभी यह depend करता है आपकी site में बताब का ज्यादा traffic कहां पर आएगा जैसे कर मेरी site का target audience अगर सिर्फ इंडिया है तो मैं nearby इंडिया का server select करूँगा तो मेरा speed faster रहेगा suppose अगर आप अमेरिका की audience के लिए अगर आपकी site के लिए तो आपको यह server choose करना तो आपका site fast run होगी मतब जल्दी load होगी जितना server नजदीक होगा तो वह आपे उतना जल्दी site load होगा तो आप according to your requirement आपका target audience अगर ट्राफिक कहां से थी तो उसके according आप अपना server choose कर सकते हैं तो let's say जैसे मुझे अपनी site का mostly traffic इंडिया से इची यह राइट तो मैं इंडिया यह एश्या चूज कर लेता हूँ चैंज ओके फिनिश सेटप ओके ठीके तो यह इसने इसका इंटर्नल सेटप कर दिया है अभी यह हमसे option पूँच रहा है connect your domain set मतला अभी हमने domain को connect नहीं किया है यहां पर view your website and control c-panel राइट चूंकि अभी हमने connect नहीं किया है अगर हम view website करेंगे तो अभी हमें कुछ दिखेगा नहीं because connect ही नहीं हुआ है राइट और यहां पर हम जाके यह control panel है तो अभी यह c-panel यह सारा manage हम c-panel के through करेंगे राइट तो हमें पहला step क्या करना है सबसे पहले domain को hosting से connect करना है तो अभी आप देख यहां पर left side में दिखरा होगा आपको यहां पहले यहां पर जाना है जिसे मेरा domain पर यह manage manage किया तो आपको left side में दिखरा होगा यहां पर hostinger name servers तो अभी यह name server हमें काम आएंगे domain से connect करने के लिए तो अभी हम जाते हैं मैंने already login किया हुआ है अपने name chip पर तो मैं यहां पर गया तो यहां से अगर आपने multiple domain buy की होई तो यहां पर list में दिखा रहेगा तो अपना जो domain है यह ठीक है अपने को इस पर इसी को connect करना है तो वहां पर आपको right में दिखेगा manage तो manage पर क्लिक करना है जो भी जिस भी domain से connect करना है उस पर क्लिक किया manage manage करने के बाद हमें जाना है name server ठीक है यहां पर आपको दिख रहा हुआ name servers बाकी और भी option है तो उनको touch करने की ज़रूत दी है यहां पर अपने को select करना है custom DNS ठीक है तो यहां पर दो books रहे name server 1 and name server 2 तो हम अपने यहां से copy कर लेते हैं तो पहला name server copy और यहां पर पेस्ट नौ सेकिंड वान पेस्ट दोनों वेल्यों एंटर करने के बाद यहां पर बटन दिख रहा हुआ राइट सेव कि तो अब इसको क्या होता है कुछ minute या कुछ minutes लगते हैं इसको redirect करने के लिए कभी-कभी minutes लगते हैं कभी-कभी hearts भी लग जाते हैं गंटा दो गंटे बट mostly अभी लगता नहीं minutes में हो जाएगा 5 minutes 10 minutes तो हम एक बार जा के check करते हैं अभी hosting manage ठीक है अभी यहां पर your website preview is ready तो यहां से हम preview भी check कर सकते हैं मतलब connection established हो चुका है अभी हमें क्या करना भी लेकिन अभी हम check करेंगे front में जाके तो कुछ नहीं दिखेगा right कि front में भी कुछ नहीं दिखेगा because हमने क्या किया है अभी wordpress install नहीं किया है जब हम install करेंगे तब यह reflect होगा तो अब हम करने वाले wordpress install hosting में इस server पर वापस इस screen पर आना है जैसे अभी मेरा single website अगर multiple website होती तो यहां पर listing होती लेकिन हमारे page में single है तो हमें क्लिक करना है manage पर और scroll करना है तो यह क्या इसी panel है तो यहां पर बहुत सारे आप देख रहे हैं option है change password details email account तो बाद में देखेंगे हैं हम sub domain भी create कर सकते हैं तो उसके लिए अलग से video बनाऊंगा sub domain कैसे create कर सकते हैं हमें बाकी option छोड़ना है यहां पर जाना है website और यहां पर आपको दीख रहा होगा auto installer तो यहां पर या तुम इस पर क्लिक कर सकते हैं WordPress पर या auto installer पर क्लिक करेंगे तो यह हमें option देगा हम क्या-क्या इंस्टोल कर सकते WordPress WordPress with book or merge zoomla जो भी अधर इसके product है तो यहां तो वहां से कर सकते हैं यहां क्लिक कर सकते हैं तो हम यहां पर क्लिक करते हैं select WordPress overwrite existing file अभी यहां पर जो admin जो रहेगा हमारा WordPress का उस का में admin username और admin password डालना पड़ेगा तो मैं admin ही डाल देता हूँ भी यहां में डाल देता हूँ जो हमारा domain name है ठीक है है पासवर्ड पासवर्ड मैंने डाल दिया है admin का email address यहां पर आप डाल देना आपका जो भी email हो या पड़ना बाइडिफोल्ट आपका जो भी रेजिस्टर होता है email होता है या blank भी छोड़ सकते हैं देखते हैं आपको देखिए तीन option दिख रहे होंगे turn of automatic application update update only to minor version always up to latest available version तो हम क्या करते हैं मारा जो wordpress में क्या update आते रहते हैं तो अगर हम यह set करेंगे always update to latest तो यह automatic update कर देगा backend से हमें manually जाके update नहीं करना पड़ेगा या अगर इसको turn of कर देंगे तो हमें फिर manually जाके update करना पड़ेगा या तो cPanel के तुरू कर सकते हैं या wordpress से कर सकते हैं तो वह हम इसको क्या करते हैं अभी turn of automatic turn of कर देते हैं ठीके तो मैंने password डाल दिया इसकेस आपसे इंस्टोलेशन हो गया है इसका तो आप देख सकते हैं यहां पर जो यह domain connect हुआ है यह बहुत सारे option दिखा रहा है यहां पर फ्रेज अपडेट यहां से हम आप change कर सकते हैं हमने क्या है अभी automatic update disable कर रहा है तो यहां से अगर मैं जाके इसको don't update या whatever या automatic update कुछ भी कर सकते हैं ठीक है रोस्टिंग कनेक्ट हो चुका है सर्वर अब हम क्या करते हैं अपनी site पर जाके देखते हैं तो यहां पर राइट में option दिख रहा होगा edit website तो इस पर क्लिक करिया तो यह कहां redirect हो रहा है भी domain पर इसका front देखते हैं किसा दिख रहा है ठीक है तो इस नहीं किया कि जो by default theme है वह install होती है WordPress के साथ by default theme जो भी आती है वह install है और यह front में यह सा दिख रहा है ठीक है तो यह हमारा connection complete हो चुका है हाँ अभी क्या यह बाकि हमारा SSL तो भी आप देख रहे हैं आप यह सा कुछ दिख रहा है आपको क्या दिखा रहा है not secure मतलब हमने अभी SSL install नहीं किया अभी SSL क्या होता है यह अपनी site को extra security layer होता है तो security provide करता है hacking वगेरा इससे लिए तो यह क्या करता है data को encrypt कर देता है तो अब हम क्या करते हैं इस पर SSL installation तो भी दिख रहा है ना note secure यह और ऐसा icon आ रहा है तो हम क्या करते हैं हमारे c-panel में जाते हैं तो आप यहां पर देखिए यहां पर option दिखा रहा है SSL certificate setup तो यहां पर भी क्लिक कर सकते हैं यह अगर आप top menu में जाएंगे तो यहां पर भी दिखा रहा है SSL यहां से भी जा सकते हैं तो यहां पर भी जाएंगे तो आपको option दिखेगा setup तो हुई अप तिरी ओप्षिम पर जाएंगे तो यहाँ पर पे उप्षिन दीएगा सेटब तो आप कहीं से भी जाके सेटप टिक करना है अब यह मारा एकी डॉमेन है अगर अडर मल्टीटल डॉमेन हो तो यहाँ पर सलेक्शन के लिस्ट आता है तो यह हमारा जो डोमेन है superi-card.com इस पर क्लिक करते हैं install ssl ठीक है तो हमारा यह install हो गया है अब भी चेक करते हैं डोमेन पर जाके इसको refresh करते हैं अब भी reflect नहीं हुआ है ठीक है थोड़ा wait करते है ठीक है तो यह कुछ minutes लेता है अभी यहां पर आप देखी यह active हो चुका है अभी active हो गया तो फिर से refresh करते हैं ओके तो अभी यहां पर आ गया है लोक आ गया पहले वो not secure आ रहा था तो आप देखी यहां पर आपको detail भी दिखाएगा connection is secure ओके तो हमारा यह आज का वीडियो complete हो चुका है अगर आपको कोई query हो तो आप comment में पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करना और चैनल को subscribe जरूर कर लेना और शेर करना अगर किसी को इसकी जरुत है तो ठीक है तो मिलते हैं भी अगले वीडियो में तब तक बाए